Hello everyone, welcome back to learnkaro classes. This is Anushka, your mentor, and आज हम स्टार्ट करेंगे यहाँ इम्प्रूवमेंट इन फूड प्रोडक्शन का। आज हम पार्ट लास्ट जो है कवर करेंगे। इस पार्ट के बाद हमारा चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो जितने टॉपिक बचे हैं, सिंगल सेल प्रोटीन के बारे में यहाँ डिस्कशन करेंगे, बायोफोर्टिफिकेशन एंड प्लांट डिजीज़ के बारे में यहाँ आज के लेक्चर में हमें डिस्कस करना है। तो यूनिट हमारी चल रही है बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर और इस यूनिट का आज ये सेकंड चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद जो चैप्टर हमें करना है वो है माइक्रोब्स, और चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। माइक्रोब्स एक ऐसा चैप्टर है जहां आपको कम पढ़ना है लेकिन चीज़ें बहुत ईजी हैं और आपको मैक्सिमम स्कोर दिलवा सकता है वो चैप्टर। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, रोशन बैच है, new launch batch, C U E T dedicated है तेईस के लिए। इस बैच की बात करें तो यहाँ पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा आपका। आपको यहाँ मॉक टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, फिजिकल बुक्स मिलेंगी, डेली प्रैक्टिस के लिए live classes and counselling support आपको पूरा प्रोवाइड करेंगे एडमिशन तक का। आपको इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, six three nine seven double six double two one two पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, सारा रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ मिल जाएगा। और क्या करना है, डाउनलोड करना है अपने learnkaro ऐप, जहां पे आपको डेली लाइव क्लासेस का पी डी एफ मिल जाएगा। एंड इसी के साथ डेली यूट्यूब चैनल पे कुछ क्लासेस चल रही हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे मॉर्निंग में आपकी लैंग्वेज की क्लास हो जाती है, इंग्लिश एंड हिंदी दस बजे एंड ग्यारह बजे। Then आपका इकोनॉमिक्स आता है, डोमेन टेस्ट में ग्यारह बजे क्लास है। इंटरप्रेन्योरशिप आता है एक बजे, सिमिलर ही आपका बायोलॉजी चलता है इसी के साथ, अकाउंटेंसी तीन बजे, then numerical ability शाम सात बजे, जर्नल मॉक टेस्ट पेपर पूरा आपको करवाया जाता है आठ बजे, एंड करंट अफेयर की क्लास आपकी यहाँ नौ बजे होती है। ये दोनों क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका general test कवर करती है एंड लैंग्वेज की क्लास भी उतनी इंपॉर्टेंट है। तो एटलीस्ट मॉर्निंग की और इवनिंग की क्लासेस आपको ज़रूर करनी है ताकि प्रिपरेशन आपकी अच्छे से चलती रहे। तो करना क्या है, चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ। और हम चलते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो आज के लेक्चर में हमें क्या कवर करना था, आज हमें यहाँ पे जो देखना है वो है हमारे सामने plant breeding for disease resistant. देखो, हमने प्लांट ब्रीडिंग के बारे में कल इंट्रोडक्शन लिया था, प्लांट ब्रीडिंग का हमने पूरा प्रोसीजर जो है वो सीखा था। ये सब कुछ हम प्लांट ब्रीडिंग के बारे में कल के लेक्चर में कर चुके हैं, तो जिन्होंने नहीं देखा है जाके देखो, क्योंकि वो अगर आपको क्लियर होगा, पूरा एक प्रोसेस है, मेथड है, जितना अच्छे से वो क्लियर हुआ होगा तभी ये चीज़ें आपको यहाँ समझ आएंगी। देखो, यहाँ प्लांट ब्रीडिंग की बात करें तो यहाँ प्लांट ब्रीडिंग का यूज़ किया जाता है ताकि प्लांट को क्या प्रोवाइड की जा सके, रेजिस्टेंट प्रोवाइड की जा सके। और रेजिस्टेंट भी किसके अगेंस्ट प्रोवाइड करनी है, रेजिस्टेंट प्रोवाइड करनी है डिजीज़ के अगेंस्ट। डिजीज़ की बात करें तो देखो बहुत बड़ी रेंज होती है। पैथोजन की बात करें तो बहुत बड़ी रेंज के पैथोजन आते हैं जिसमें फंगस है, बैक्टीरिया है और वायरल, ये सारे पैथोजन के पास पूरी की पूरी कैपेबिलिटी होती है कि जो हमारी कल्टीवेटेड क्रॉप है, जो हम खेतों में फसल बो रहे हैं, उसे ख़राब कर सकें, हमारा प्रोडक्शन डिक्लाइन कर सकें। ट्रॉपिकल क्लाइमेट की बात करें तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट एक ऐसी जगह है जहाँ पे फंगस, बैक्टीरिया, वायरल बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। तो इन क्लाइमेट की क्रॉप के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्म होता देखने को हमें मिलता है फंगस, बैक्टीरिया और वायरल की वजह से। Crop losses can often be significant. यहाँ पे हमें क्रॉप का लॉस देखने को मिलता है और लगभग बीस से तीस परसेंट हमें लॉस देखने को मिलता है क्रॉप का। और कई बार इन्हीं सब सिचुएशंस की वजह से, इन्हीं बैक्टीरियल, वायरस, फंगल इन्फेक्शन की वजह से पूरा का पूरा फसल भी ख़राब हो जाता है। और आप अच्छे से समझते हैं कि फसल कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक फार्मर जो अपनी पूरी साल भर या छः महीने की मेहनत लगाता है, अपनी सारी जो उसने कमाई करी है वो सब कुछ डाल के वो फसल उगाता है और इन सब चीज़ों से वो पूरी तरह भी ख़त्म हो सकती है। तो ऐसी सिचुएशन है कि यहाँ कोई ना कोई सॉल्यूशन ज़रूर होना चाहिए, तभी हम इस तरीके के जो हार्म हो रहे हैं, जो लॉस हो रहे हैं, इससे खुद को और अपनी क्रॉप को भी बचा पाएंगे। खुद को कैसे? क्योंकि देखो हम सब क्रॉप बेस्ड प्रोडक्ट ही खाते हैं, मैक्सिमम जो है वेजिटेरियन है, क्रॉप बेस्ड प्रोडक्ट चाहिए ही चाहिए। तो अगर क्रॉप का प्रोडक्शन सही रहेगा तो हम तक भी तो न्यूट्रिशियस डाइट आएगी, हम भी तो एक्टिवली काम कर पाएंगे, तो ये हमसे भी रिलेट करता है। तो फाइनली क्या तरीका था कि ब्रीडिंग और डेवलपमेंट अगर करवा लिया जाए cultivators resistant to disease and hence food production. तो यहाँ हमने ब्रीडिंग का हेल्प लिया और हमने ऐसी वैरायटीज़ डेवलप करने की कोशिश करी कि जो वैरायटी जो थी क्रॉप की वो रेजिस्टेंट रही डिजीज़ को लेके और साथ साथ फूड प्रोडक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिला। यानी कि आपको यहाँ पे क्रॉप का कोई नुकसान भी नहीं हुआ और जो आपको अल्टीमेट चीज़ चाहिए थी फूड प्रोडक्शन मैक्सिमम, वो भी बढ़ता हुआ यहाँ नज़र आया। This also help reduce the dependence of use on fungicide and bacteriocides. देखो फंजीसाइड्स की बात करें तो फंगस को किल करने वाले केमिकल्स, बैक्टीरियोसाइड्स की बात करें तो बैक्टीरिया को किल करने वाले सब्सटेंस या फिर बैक्टीरिया को किल करने वाले केमिकल्स। जनरली क्या करते थे, जो पुराने हमें हमारे ट्रेडिशनल मेथड्स हैं उसमें कहीं आता है कि जब हम पहले फसल बोते थे तो उन फसल को कीड़ों से बचाने के लिए, इंसेक्ट से बचाने के लिए क्या करते थे, यहाँ यहाँ पे हम एप्लीकेशन करवाते थे केमिकल्स का, फर्टिलाइजर्स का, जिसका एक्सेसिव यूज़ हम लोगों तक भी आता था और हमें भी हार्म करना स्टार्ट कर चुका था। तो इन्हीं सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए कि केमिकल पे डिपेंडेंस भी ना रहे और क्रॉप भी बचाई जा सके, तो ऐसा कोई मेथड हमें ढूंढना था जो हमें प्लांट ब्रीडिंग की हेल्प से मिल पाया। Resistant of host plant is the ability to prevent the pathogen from causing disease is determined by genetic constitution of the host plant. अब देखो हम क्या चाहते हैं कि हमारा प्लांट जो है वो डिजीज से खुद ब खुद प्रोटेक्शन गेन कर ले, खुद ब खुद प्रोटेक्टेड हो जाए। तो यहाँ पे अगर प्लांट को खुद ब खुद प्रोटेक्शन डेवलप करना है तो हम जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर आप बोल सकते हो प्लांट ब्रीडिंग की हेल्प से हम इस प्लांट के जेनेटिक मेकअप में चेंज करते हैं। और चेंज करने का मतलब कि यहाँ पे जो प्लांट सेल है उसके जेनेटिक मेकअप के अंदर हम एक रेजिस्टेंट का जीन इंट्रोड्यूस करते हैं, जिसके बाद प्लांट को कोई भी डिजीज़, जैसा भी आपने जीन दिया होगा उसके अकॉर्डिंग जो डिजीज़ होगी वो उसे इन्फेक्ट नहीं कर पाएगी। Before breeding is undertaken, it is important to know about the causative organism and the mode of transmission. अब बहुत important है कि आप प्लांट ब्रीडिंग करवा रहे हो, ठीक है, आप कोई कैरेक्टर या फिर यहाँ बात करें कि ये वाला डिजीज़ रेजिस्टेंट कैरेक्टर ही आपको दूसरे प्लांट में पहुँचाना है, तो पहले आपको देखना पड़ेगा कि जिस प्लांट को आप दे रहे हो वो प्लांट कैसा है, उसमें मोड ऑफ ट्रांसमिशन किस टाइप का है, उस पर्टिकुलर प्लांट को बैक्टीरिया ज़्यादा इन्फेक्ट करते हैं, फंगस ज़्यादा इन्फेक्ट करते हैं या वायरस ज़्यादा इन्फेक्ट करते हैं, ये हमें पहले देखना पड़ेगा। Then हम सिलेक्शन करेंगे जीन किस टाइप का लें। Some of disease caused by fungus are rust. कुछ डिजीज हैं जो फंगस कॉज करता है जिसमें रस्ट आता है। एग्जाम्पल याद रखने हैं brown rust of wheat, red rot of sugar cane and late blight of potato. ये कौन कॉज करता है, ये आपको याद रखने हैं, by bacteria. Black rot of crucifer and by viruses, tobacco mosaic virus and turnip mosaic virus. ये डिजीज आपको याद होनी चाहिए। डायरेक्टली पूछेंगे कि बैक्टीरिया कौन सा कॉज कर रहा है इसमें से, वायरल डिजीज कौन सा है, फंगल डिजीज कौन सा है, तो ये आपको डायरेक्टली नाम याद होने चाहिए। जैसे फंगस से क्या होता है, rust of wheat, red rot of sugar cane and late blight of potato. Bacteria की वजह से कौन सी देखने को मिलती है, रॉट ऑफ क्रूसीफर, और वायरस की वजह से tobacco mosaic virus and turnip mosaic virus. अब यहाँ पे इन ऑर्गेनिजम्स के नाम भी आते हैं पूरी तरह से, लेकिन एज सच इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कितना याद करोगे यहाँ पे इतना ही सफिशिएंट होगा इसको याद रखना, कौन सी बैक्टीरियल है कौन सी वायरल है, इतना ही आपके लिए काफ़ी है। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और ये जो पैराग्राफ है ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। सो, यहाँ बात करें methods of breeding for disease resistant. अब क्या क्या मेथड हो सकते थे ब्रीडिंग के, उनके बारे में भी हम यहाँ डिस्कशन कर लेते हैं। तो ब्रीडिंग की बात करें, breeding is carried out by a conventional breeding technique. जो हमने पहले पढ़ी थी उसी टेक्निक की बात कर रहे हैं, कन्वेंशनल ब्रीडिंग टेक्निक के बारे में। और जो रिसेंट है वो है हमारे पास mutation breeding. Conventional breeding method की बात करें तो यहाँ पे disease resistant is that of hybridization and selection, कि यहाँ पे आप हाइब्रिडाइजेशन कराओ फिर उसमें से सेलेक्ट करना कि किस प्लांट के पास या कौन से सीड में डिजीज रेजिस्टेंट आया है या नहीं आया।
Its steps are essentially identical to those for breeding for any other agronomic character such as high yield. इस पर्टिकुलर की अगर हम बात करें कि आप जो डिजीज़ रेजिस्टेंट का जीन इंट्रोड्यूस कर रहे हो किसी भी प्लांट के अंदर, ये स्टेप्स जो आप फॉलो करोगे प्लांट ब्रीडिंग के लिए बिल्कुल आइडेंटिकल हैं, जो हमने कल पढ़े थे वो ही सारे स्टेप्स भी यहाँ फॉलो किए जाएंगे। The various sequential steps, जैसे कौन कौन सा था कि सबसे पहले जर्म प्लाज्म कलेक्शन। तो जर्म प्लाज्म कलेक्शन करने के बाद क्या करोगे, उस जर्म प्लाज्म में जो आपने वेरिएशन कलेक्ट किया है उसमें ढूंढोगे कि कौन सा यहाँ पे जीन आपको नजर आ रहा है कि रेजिस्टेंट सोर्स की तरह आप यूज कर सको। Then hybridization कराओगे, पेरेंट को सेलेक्ट करोगे, selection, evaluation and hybrid and testing the release of new variety. यानी कि वही सारे प्रोसेस जो कल हमने सीखे थे, जो हमने स्टेप्स पढ़े हैं, वही स्टेप्स करने पड़ेंगे अगर कन्वेंशनल मेथड से आप रेजिस्टेंट जीन को इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हो। या फिर एक दूसरा मेथड हो सकता है जिसकी बात करी है म्यूटेशन ब्रीडिंग की। तो यहाँ पे अगर हम बात करें conventional breeding is often, conventional breeding जो है is often constrained by availability of limited number of disease resistant gene. अब यहाँ पे इस टेक्निक का यूज़ तो कर रहे थे भाई, टाइम कंज्यूमिंग है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, साथ में एक ड्रॉबैक कि आपके पास जो डिजीज़ रेजिस्टेंट जीन का नंबर है, जो अवेलेबिलिटी है आपके पास डिजीज़ रेजिस्टेंट जीन की, वो कम है। That are present and identified in various crop variety and wild relatives. पहले ही नंबर कम है, कुछ क्रॉप वैरायटीज में मिलेंगे आपको या फिर कुछ आपको वाइल्ड रिलेटिव्स में देखने को मिलेंगे। Inducing mutation in plant through diverse means and these then screening the plant material for resistance sometime lead to desirable gene being identified. तो बाय चांस है कि आपने जो मटेरियल कलेक्ट किया है उसमें आपको मिल जाए, लेकिन जब हम बात करेंगे म्यूटेशंस की, inducing mutation in plant through diverse means कि आप प्लांट के अंदर डिफरेंट मेथड का यूज़ करके म्यूटेशन करवा रहे हो, फिर आप स्क्रीनिंग कर रहे हो जिस मटेरियल में, जिस प्लांट मटेरियल में आपने म्यूटेशन करवाया है, अलग तरीके, जैसे फिजिकल टेक्निक यूज़ कर ली, केमिकल एक टेक्निक यूज़ कर ली, हमने बायोलॉजिकल एजेंट को यूज़ कर लिया जिसकी हेल्प से म्यूटेशन इंड्यूस करा पाए प्लांट में। म्यूटेशन इंड्यूस कराने के बाद हम उसी प्लांट को स्क्रीनिंग करते हैं, यानी कि हम देखते हैं यहाँ पे, और sometimes lead to desirable gene being identified. और म्यूटेशन की वजह से हमें देखने को मिलता है कि काफ़ी बार यहाँ पे जो हमने चाहा था कि रेजिस्टेंट जीन मिल जाए वो हमें म्यूटेशन की हेल्प से मिल सकता है। तो ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा इजी है कन्वेंशनल ब्रीडिंग से। वहाँ पे कितने सारे स्टेप्स थे कि पहले कलेक्शन करके लाओ, फिर पेरेंट सेलेक्ट करो, पेरेंट सेलेक्ट करने के बाद क्रॉस करवाओ, फिर जो हाइब्रिड आया उस हाइब्रिड में सेलेक्ट करो कि किस में डिजीज़ रेजिस्टेंट कैरेक्टर आया या नहीं आया, फिर उसको टेस्टिंग करोगे, डिफरेंट जियोग्राफिकल एरिया में ग्रो करवाओगे, then आप फाइनली उसको बोल सकते हो कि रेजिस्टेंट जीन है या नहीं है।
वहीं दूसरी तरफ इंड्यूस म्यूटेशन है कि प्लांट मटेरियल सेलेक्ट किया, बायोलॉजिकल मेथड लिया, केमिकल लिया, फिजिकल लिया, किसी भी मेथड से म्यूटेशन इंड्यूस करवाया प्लांट में। इंड्यूस करवाने के बाद प्लांट मटेरियल को स्क्रीनिंग किया यानी कि टेस्ट किया, और यहाँ पे हमें देखने को मिला कि एक्चुअल में जो हमें डिजायरेबल जीन चाहिए था म्यूटेशन की वजह से वो जीन हमें यहाँ मिल गया। तो ये काफ़ी कम कॉम्प्लिकेटेड है और टाइम भी as compare to these method काफ़ी कम लगता है। Plant having this desirable character can then be either multiplied directly and can be used in breeding. अब आपको डिजायर्ड जीन मिल गया प्लांट मटेरियल में तो क्या करोगे, या तो आप इसे डायरेक्टली यूज़ कर लो या फिर इतनी मेहनत से जो जीन बनाया है उसकी मल्टीप्लिकेशन, मल्टीपल कॉपीज बनवा के तैयार करके अपने पास रखी जा सकती हैं। इसी के साथ बात करें other breeding method that are used are selection among S somaclonal variant and genetic engineering. इसके अलावा जो मेथड है प्लांट ब्रीडिंग के अलावा एक हमारे पास सोमाक्लोनल मेथड आता है, देखेंगे क्या होता है ये, एंड दूसरा हमारे पास जेनेटिक इंजीनियरिंग है। इस टेबल की अगर बात करें, ये टेबल आपका N C E R T का है और ये टेबल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। जैसे क्रॉप की बात करें, क्रॉप हमारे पास कौन सी है, वीट। वीट की वैरायटी कौन सी ली, हिमगिरी। किसको लेके रेजिस्टेंट डेवलप करवाया यहाँ, leaf and strip rust and hill bunt को लेके रेजिस्टेंट यहाँ इंट्रोड्यूस करवाया। यानी कि वीट की हिमगिरी वैरायटी के अंदर हमने एक जीन इंट्रोड्यूस करा जो यहाँ पे रेजिस्टेंट प्रोवाइड करता है क्रॉप को leaf and strip rust and hill bunt से। सिमिलरली ब्रासिका की बात करें, ब्रासिका यानी कि पूसा स्वर्णिम, यहाँ पे किससे प्रोटेक्शन दिया है, वाइट रस्ट से। यहाँ पे कॉलीफ्लावर की बात करें, Pusa Shubhra and snowball K one, black rot and curl blight black rot से। काउपी की बात करें, पूसा कोमल बैक्टीरियल ब्लाइट से प्रोटेक्शन दिया गया है। एंड चिली सदाबहार, chilli mosaic virus, tobacco mosaic virus and leaf curl, इन सभी से हमने प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया है इन सभी वैरायटीज को। तो ये आपको याद रखनी है। इसको याद कैसे रखोगे, जैसे ब्रासिका सरसों की बात कर रहे हैं, पीले से रंग की होती है सरसों, याद रख लेना। स्वर्णिम गोल्ड जैसा कलर, वाइट रस्ट हो गया। यहाँ देखो गोभी की बात कर रहे हैं, कैसा लगता है, स्नो बॉल जैसा नजर आता है। और दूसरा नाम याद रख लेना शुभ्रा, किससे प्रोटेक्शन है, black rot and curl blight black से। काउपी याद रख लेना कोमल होती है। चिली सदाबहार, अगर हरी मिर्च की बात करो तो ऑलमोस्ट बारह मासी आपको पूरे बारह महीने देखने को मिल जाएगी, तो याद रखना चिली सदाबहार। सो नेक्स्ट बात करते हैं आगे क्या है, म्यूटेशन के बारे में देखेंगे। म्यूटेशन की हमने जब बात करी है कि आप म्यूटेशन से म्यूटेशन करवाओ प्लांट मटेरियल में और आपको डिजायरेबल रेजिस्टेंट जीन मिलने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी।
तो म्यूटेशन की अगर हम बात करें, म्यूटेशन है क्या, तो जनरली बात करें म्यूटेशन का थोड़ा इंट्रोडक्शन हो चुका है पहले के लेक्चर में। तो म्यूटेशन हम बोलते हैं कि सडन चेंज हो जाना जेनेटिक मटेरियल में। सडनली किसी भी एजेंट की वजह से अगर जेनेटिक मटेरियल में चेंज हो जाए तो क्या कहलाता है, म्यूटेशन बोलते हैं। तो म्यूटेशन की अगर हम बात करें, is the process by which genetic variation are created through changes in base sequence within gene resulting in creation of new character and trait not found in parental type। यानी कि आपने जो प्लांट मटेरियल सेलेक्ट किया, उस प्लांट मटेरियल में सिलेक्शन के बाद आपने म्यूटेशन इंड्यूस करवाया। म्यूटेशन इंड्यूस होने का मतलब क्या है कि म्यूटेशन का टारगेट अगर हम बात करें तो अल्टीमेटली इसका टारगेट क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल। जेनेटिक मटेरियल की अगर हम बात करें तो जेनेटिक मटेरियल में बेसिक यूनिट क्या है, न्यूक्लियोटाइड। यहाँ पे जो नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट है, बेस आपस में क्या करते हैं, दोनों स्ट्रैंड डी एन ए की बात करें तो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, पेयरिंग करके रहते हैं। तो यहाँ पे म्यूटेशन की वजह से नाइट्रोजनस बेस की जो पेयरिंग है, ये पेयरिंग आप कह सकते हो डिस्टर्ब हो जाए या फिर ये पेयरिंग चेंज हो जाए, तो यही म्यूटेशन कहलाता है। और हो सकता है इसी डिस्टर्बेंस, इसी चेंज की वजह से कोई एक ऐसा कॉम्बिनेशन बन जाए जीन का जो एक कोई नया कैरेक्टर को बना रहा हो या फिर एक नए टाइप के ट्रेड को वो कोड करता हो, और ऐसा ट्रेड जो हमें पेरेंटल टाइप में नहीं देखने को मिला था। It is possible to induce mutation artificially through use of chemical radiation like gamma radiation. बिल्कुल पॉसिबल है, और ऐसे सारे एजेंट जिनकी हेल्प से म्यूटेशन हो सकता है वो कहलाते हैं म्यूटाजन। ऐसे सारे एजेंट जो पोटेंशियल रखते हैं म्यूटेशन को कॉज करने का क्या कहलाते हैं, म्यूटाजन्स कहलाते हैं। Then बात करें selecting and using the parent plant that have desirable character as a source in breeding. अब आपने म्यूटेशन करवा के डिजायरेबल जीन तैयार कर लिया, रेजिस्टेंट जीन आपने डेवलप कर लिया। अब इस रेजिस्टेंट जीन जो आपने डेवलप किया है प्लांट में, इस प्लांट को उठा के ला सकते हो ब्रीडिंग मेथड में, डायरेक्टली इसे ब्रीडिंग में यूज करवा सकते हो, और ये प्रोसेस क्या कहलाता है, म्यूटेशन ब्रीडिंग। क्या किया कि यहाँ पे पेयरिंग हुआ, डिस्टर्बेंस हुआ, चेंज हुआ, यहाँ चेंज के बाद कोई कैरेक्टर आया, और यहाँ हम पढ़ रहे हैं रेजिस्टेंट की, तो बात कर ली कि रेजिस्टेंट कैरेक्टर ही आ गया। तो ये कैरेक्टर हमारे पास आया, तो इसी कैरेक्टर वाले प्लांट को उठा के ले आओ ना ब्रीडिंग में। अब इस प्लांट के साथ अगर ब्रीडिंग करवाओगे तो अगली प्रोजेनी जितनी बनेंगी उन सबके पास automatically disease resistant gene present होगा, हमेशा प्रेजेंट होगा, क्योंकि आपने पेरेंट ही ऐसा सेलेक्ट किया। तो ये मेथड क्या कहलाता है, इस मेथड को हम बोलते हैं म्यूटेशन ब्रीडिंग।
Mung bean resistant to yellow mosaic virus and powdery mildew were induced by mutation. देख लो, इसी टेक्निक का यूज करके मूंग बीन के अंदर हमने yellow mosaic virus and powdery mildew से रेजिस्टेंट जो है डेवलप किया है। Several wild relatives of different cultivated species of plant have been shown to have certain resistant character but have very low yield. अब देखो, कुछ हमारे पास ना वाइल्ड वैरायटी होती हैं, कुछ वाइल्ड रिलेटिव्स होते हैं किसी भी प्लांट के। जैसे अगर हम मटर की बात करें तो जंगली मटर भी आती है, तो हमारे पास वाइल्ड रिलेटिव्स हैं। अब जितनी भी वाइल्ड रिलेटिव्स होते हैं उन वाइल्ड रिलेटिव्स के पास डिजीज़ रेजिस्टेंट जीन पहले से प्रेजेंट होता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि डिजीज़ रेजिस्टेंट तो हैं लेकिन जो वाइल्ड रिलेटिव्स हैं उनके पास यील्ड बहुत कम है। जैसे जंगली फल फ्रूट की अगर हम बात करें, जो भी होते हैं वैरायटी जो नहीं ह्यूमन कंज्यूम करते, वो उस इतनी हार्म कंडीशन में ग्रो कर पा रहे हैं। आप नॉर्मली मटर का पेड़ ले जाओ अपने घर से जो आसपास उगता है, उसे जंगल में ग्रो कराने की कोशिश करो, वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। लेकिन एक्चुअल में जो वाइल्ड वैरायटी वो वहाँ रह रही है, यानी कि डिफरेंट ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ वो इंटरेक्ट कर रही है और उनसे खुद को बचा के वो सर्वाइव भी कर पा रही है। क्यों सर्वाइव कर पा रही है? क्योंकि यहाँ रेजिस्टेंट कैरेक्टर तो प्रेजेंट है लेकिन यील्ड बहुत ज़्यादा कम है। Hence there is a need to induce, introduce the resistant gene into a high yielding cultivation variety. तो हमने क्या सोचा कि हमारे पास जो है, हम जो कल्टीवेट करवा रहे हैं, प्रोडक्शन अच्छा है, यील्ड अच्छा है, लेकिन रेजिस्टेंट नहीं है। लेकिन एक वाइल्ड वैरायटी है जो प्रोडक्शन अच्छा नहीं दे रही लेकिन रेजिस्टेंट जीन प्रेजेंट है, तो क्यों ना ये रेजिस्टेंट जीन वाइल्ड वैरायटी से लेके अपनी कल्टीवेटेड क्रॉप को प्रोवाइड करवा दिया जाए ताकि प्रोडक्शन भी बढ़े और रेजिस्टेंट भी मिल जाए। तो resistant to yellow mosaic virus in bhindi, scientific name है, was transferred from a wild species. हमने क्या करा है, जो भिंडी आप खाते हो, यहाँ भिंडी में जो येलो मोज़ाइक वायरस हार्म करता था, इसको लेके रेजिस्टेंट वाला जीन कहाँ से ढूंढ के लाए हैं, इसके वाइल्ड रिलेटिव से ढूंढ के लाए हैं और हमने इसे इंट्रोड्यूस करवाया है जो हमारी कल्टीवेटेड स्पीशीज थी, और उसका नाम अब कर दिया गया है प्रभानी क्रांति, ए एस्कुलेंटस। इसका नाम क्या कर दिया गया है, जिसे हम प्रभानी क्रांति बोलते हैं। यानी कि मतलब क्या हुआ इसका कि यहाँ पे हमारे पास जो कल्टीवेटेड वैरायटी थी, कल्टीवेटेड वैरायटी जो थी, उस कल्टीवेटेड वैरायटी में हमने जीन कौन सा लगा दिया, वाइल्ड रेजिस्टेंट जीन हमने यहाँ इंट्रोड्यूस करवा दिया। तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं ना जीन इंट्रोड्यूस करवा दिया, मन में क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई कैसे कैसे करवा दिया, कैसे करवा सकते हो जीन माइक्रोस्कोपिक लेवल पे, इतना छोटा डी एन ए कैसे ढूंढ रहे हो, कैसे कर रहे हो। तो ये सब चीज़ें हम बायोटेक में सीखेंगे, वहाँ पे माइक्रोस्कोपिक लेवल पे ही एक्चुअल में ये काम चलते हैं, जिसके बारे में हम बायोटेक में डिस्कस करेंगे।
तो जितने भी एग्जाम्पल देखे यहाँ आपने एग्जाम्पल्स में क्या देखा कि हम जो है disease resistant gene, disease resistant gene काफ़ी डिफरेंट तरीके से ला सकते हैं और अपनी वैरायटी में इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। जैसे एक तरीका हमारे पास था कन्वेंशनल ट्रेडिशनल मेथड था, लेकिन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड। फिर हमने बात करी सेकेंड मेथड की, यानी कि म्यूटेशन ब्रीडिंग की। इसकी हेल्प से हमने मूंग बीन को रेजिस्टेंट प्रोवाइड करवाया। Then हमने बात करा कि आप ये जो जीन है इसकी वाइल्ड वैरायटी से लिया हो, जिसकी हेल्प से हमने भिंडी को रेजिस्टेंट प्रोवाइड करवाया। तो ये सारे एग्जाम्पल्स याद रखना। तो ये चीज़ें और डिटेल में जाएंगी जब हम बायोटेक में जाएंगे, लेकिन यहाँ आपको जो सीखना है वो सिर्फ इतना ही है। तो यहाँ पे जितने भी हमने सोर्स इन्वॉल्व किए रेजिस्टेंट जीन के, जिसकी हेल्प से कुछ क्रॉप स्पीशीज थी which have to be breed for disease resistant. तो कुछ ऐसी स्पीशीज थी जिन्हें हम ब्रीड इसलिए करवाते थे ताकि रेजिस्टेंट जीन जो है मल्टीप्लाई कर सके। इन रिलेटेड वाइल्ड स्पीशीज, कई जगह से हम वाइल्ड स्पीशीज में लाए, एंड ये जो ट्रांसफर था रेजिस्टेंट जीन का, ये अचीव कैसे हो पाया? By sexual hybridization between the target and source plant followed by selection. ध्यान रखना किस मेथड का यूज किया इस जीन को, अगर हम कहें कि ट्रांसफर करने के लिए, जीन तो आपने सेलेक्ट कर लिया, जीन के सोर्स भी मिल गए, लेकिन यहाँ पे अगर आपको जीन डालना है प्लांट में तो मेथड कौन सा लिया गया यहाँ? सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन का यहाँ पे यूज़ किया गया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको आपको याद रखना है। वो आपको यहाँ पे कंफ्यूज करेंगे, जैसे यहाँ सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन लिखा है, कंफ्यूज कैसे कर देंगे? इस क्वेश्चन को आपसे रिलेट करवाएंगे बायोटेक से। इस तरह से क्वेश्चन का टेक्स्ट दे रखा होगा कि पढ़ते लगे कि भाई बायोटेक से रिलेट कर रहा है, गिवन ऑप्शन में से दो ऑप्शन रिलेट भी करते होंगे, पर वहाँ पे ध्यान रखना कि एन सी ई आर टी क्या बोलती है, क्योंकि चलोगे तो आप इसी के हिसाब से ना, और एक्चुअल में जिस मेथड की इन्होंने बात की है, जिस पर्टिकुलर टेक्निक की, आपको वो ही बताना भी पड़ेगा। सो नेक्स्ट बात करें disease plant breeding for developing resistant to insect and pest. तो पहली कैटेगरी में हमने देखा कि रेजिस्टेंट जो है वो डेवलप करी गई है बाय पैथोजेंस, पैथोजन के लिए की गई थी, जहां बैक्टीरिया, फंगस और वायरस थे। यहाँ हम देखेंगे कि रेजिस्टेंट डेवलप करनी है इंसेक्ट और पेस्ट को लेके। पहली चीज़ ये समझना कि इंसेक्ट और पेस्ट में डिफरेंस क्या होता है। इंसेक्ट आप कहोगे कि छोटे छोटे एनिमल्स हैं, बिलोंग करते हैं आर्थ्रोपोडा से, सिर्फ इतना ही जानते हैं आप इसके बारे में। तो पेस्ट क्या है?
पेस्ट की अगर हम बात करें, पेस्ट भी हमारे पास इंसेक्ट है, पेस्ट are insect. लेकिन फ़र्क क्या है कि यहाँ पे इस इंसेक्ट का कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा हुआ, किसी फील्ड में इंसेक्ट का कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा हुआ तब हम उसे क्या कहेंगे, पेस्ट। यानी कि इंसेक्ट का नंबर इतना ज़्यादा हाई है कि हमारी एग्जिस्टिंग क्रॉप को वो हार्म कर सकता है, तब इंसेक्ट क्या कहलाएगा, पेस्ट कहलाएगा। तो इंसेक्ट नॉर्मली आर्थ्रोपोड से बिलोंग करते हैं, आप कह सकते हो जॉइंटेड अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं, एंटीना प्रेजेंट होता है, काइटिन का सरफेस होता है, सारे आर्थ्रोपोड्स के कैरेक्टर्स हैं। Then paste कब बोलोगे, जब यहाँ पे नंबर ऑफ इंसेक्ट्स हाई हो, number of insects are high, या फिर आप कह सकते हो more in any given field. किसी भी गिवन फील्ड में जहाँ पर भी आप स्टडी कर रहे हो वहाँ अगर आपको कोई एक स्पेसिफिक टाइप के इंसेक्ट का नंबर ज़्यादा मिलता है तब हम उसे क्या कहेंगे, पेस्ट। और जब भी किसी स्पेसिफिक टाइप के पेस्ट का नंबर या फिर इंसेक्ट का नंबर ज़्यादा है, पेस्ट बोल रहे हो, तो अल्टीमेटली वो पेस्ट हार्म किसे करेगा, हमारी क्रॉप को हार्म करेगा। तो डेवलपमेंट हमें यहाँ करना पड़ता है, फिर से अपनी क्रॉप को हमें बचाना है। अब की बार बचाएंगे हम इंसेक्ट और पेस्ट की हेल्प से, पेस्ट से। तो देखो यहाँ पे क्या करते हैं, another major cause of large scale destruction of crop plant and crop produce in insect and pest infestation. तो क्या होता है, एक स्केल पे बात करें तो पैथोजन हमारे क्रॉप को हार्म करते थे, बैक्टीरियल, फंगल, वायरस डिजीज। दूसरी तरफ हमारे लार्ज स्केल पे क्रॉप खराब कर दी जाती है बाय the help of, यहाँ पे अगर हम बात करें तो किसकी वजह से कर दी जाती है खराब, इंसेक्ट और पेस्ट की वजह से। Insect resistant in host crop plant may be due to morphological, biochemical and physiological characteristics. अब आप इंसेक्ट रेजिस्टेंट अगर होस्ट प्लांट में डेवलप करना चाहते हो तो किस तरह से कर सकते हो, यहाँ पे आप प्लांट की मॉर्फोलॉजी में चेंज करवा दो, प्लांट के अंदर किसी केमिकल का फॉर्मेशन करवा दो, या फिर प्लांट के जो कैरेक्टर्स हैं उन कैरेक्टर्स को चेंज करवा दो। तो ये कुछ तरीके हैं जिसकी हेल्प से इंसेक्ट से अपने प्लांट को बचाया जा सकता है। पहला है hairy leaves in several plant are associate with resistant to insect pest. क्या कर दिया, hairy leaves, morphological change, resistant to jassids and jassids in cotton and cereal leaf in beetle in wheat. तो हमने क्या करा, मॉर्फोलॉजिकल चेंज, हेरी लीव्स का सेवरल प्लांट में प्रोडक्शन करवाया, जिसकी वजह से हमारे प्लांट जो है रेजिस्टेंट हो गए इंसेक्ट को लेके, और जैसे एग्जांपल में आता है जेसिड्स को लेके रेजिस्टेंट हो गए कॉटन प्लांट और सीरियल लीव्स बिटल को लेके रेजिस्टेंट हो गया यहाँ पे wheat.
वीट की बात करें तो वीट में एक और चीज़ करवा सकते हो, solid stem lead to non preference by stem sawfly and smooth leaves and nectarless cotton variety do not attract bollworm. Cotton cotton variety की बात करें तो ये क्या प्रोड्यूस करता है, नेक्टर प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से बुलवॉर्म जो है अट्रैक्ट होते हैं। तो अगर हम एक ऐसी वैरायटी बना दें जहाँ कॉटन नेक्टर ही ना बना रहा हो, रेजिस्टेंट जीन दे दो, या फिर आपने जो जीन यहाँ पे ज़रूरी था नेक्टर बनाने के लिए उस जीन को ही आइसोलेट करवा लिया, तो यहाँ पे नेक्टर का प्रोडक्शन नहीं होगा। जब नेक्टर ही नहीं बनेगा तो बुलवॉर्म भी यहाँ अट्रैक्ट नहीं हो पाएगा। रेजिस्टेंट मिल गया कॉटन वैरायटी को। सेम इसी तरह वीट की जो स्टेम है वो सॉफ्ट होती है, उसमें स्टेम सॉफ्ट फ्लाई रह सकती है, वहाँ से सकर्स की हेल्प से फीड कर सकती है, प्लांट का जो न्यूट्रिशन है उसे ले सकती है। लेकिन अगर यही सॉफ्ट स्टेम सॉलिड स्टेम में बदल दी जाए तो यहाँ पे स्टेम सॉफ्ट फ्लाई सर्वाइव नहीं करेगी, स्मूथ लीव हो गई, ये यहाँ पे चेंजेस हो जाएंगे, तो यहाँ पे सर्वाइवल बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से रेजिस्टेंट डेवलप हो गया इंसेक्ट पेस्ट को लेके। High aspartic acid, low nitrogen and sugar content in maize leads to resistant to maize stem borer. और क्या कर सकते हो, ये हमने बोला ना बायोकेमिकल, केमिकल बनवा दो, कोई केमिकल को प्रोड्यूस करने वाला कोई जीन लगा दो, तो हाई एस्पार्टिक एसिड अगर होगा किसी प्लांट में, लो नाइट्रोजन कंटेंट है और शुगर कंटेंट मेज की अगर हम बात करें तो ये भी रेजिस्टेंट प्रोवाइड कर जाता है स्टेम बोरर्स को। ब्रीडिंग मेथड्स की अगर हम बात करें, for insect pest resistant involve same step as those for any other agronomic trait such as yield और क्वालिटी are discussed earlier. तो जितने मेथड्स हमने पढ़े हैं, अगर आपको वही चीज़ कह रहे हैं कि अगर आपको हाई यील्डिंग जीन डालना है किसी प्लांट में तो तरीका वही है, सिलेक्शन करोगे, फिर उसके बाद यहाँ पे पेरेंट देखोगे, फिर क्रॉसिंग। सिमिलर वे में अगर आपको यहाँ पे भी insect pest resistant gene introduce करवाना है तो सिमिलर मेथड, जो मेथड पढ़े हैं यूज़ करने हैं वही मेथड यहाँ पर भी यूज़ किए जाएंगे। अगर हम बात करें source of resistant gene may be cultivated variety, ये जीन कहाँ से आ सकते हैं, ये कल्टीवेटेड वैरायटी से आ सकते हैं, जर्म प्लाज्म कलेक्शन से आ सकते हैं क्रॉप के, या फिर वाइल्ड रिलेटिव। कल्टीवेटेड वैरायटी जो ग्रो करवाई जाती है फील्ड में, वहाँ से आप ला सकते हो इसे। सिमिलरली जर्म प्लाज्म कलेक्शन से आप जो भी वैरायटी आपने वेरेबिलिटी कलेक्ट करी है उससे, एंड वाइल्ड रिलेटिव से भी आप यहाँ पे इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्टेंट जीन को ला सकते हो। तो ये टेबल है आपके सामने, इसको पढ़ते हैं।
क्रॉप देखो, क्रॉप है ब्रासिका मस्टर्ड, वैरायटी कौन सी है? पूसा गौरव वैरायटी है। और इंसेक्ट पेस्ट किससे बचा लिया? एफिड से। बहुत छोटे छोटे से इंसेक्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा छोटे कीड़े जो हार्म कर सकते हैं। फ्लैट बीन जिसमें Pusa Sem second and Pusa Sem third आता है, jassids, aphids and fruit borer से प्रोटेक्शन दिया गया है। ओकरा यानी कि भिंडी, यहाँ पे आप देख सकते हो पूसा स्वानी वैरायटी है and A four shoot and fruit borer से। तो क्वेश्चन यहाँ पे पता है क्या बनता है, इससे पहले वाला टेबल देखो, इससे पहले यहाँ पे हमने बात करी थी एक और जगह भिंडी की। यहाँ पे हमने इसे रेजिस्टेंट किससे प्रोवाइड करी थी? पैथोजन से, येलो मोजाइक वायरस से रेजिस्टेंट प्रोवाइड करी थी। और यहाँ पे देखना इंसेक्ट पेस्ट के केस में भी आपको भिंडी देखने को मिली है। तो यहाँ क्वेश्चन बनता है कि कौन सी ऐसी वैरायटी है या कौन सी ऐसी स्पीशीज़ है या वेजिटेबल है जहाँ पे हमने पैथोजन से भी रेजिस्टेंट प्रोवाइड करवाया है, साथ साथ हमने यहाँ इंसेक्ट और पेस्ट से भी रेजिस्टेंट प्रोवाइड करवाया है। तो ये ध्यान रखना, क्या आ जाएगा इसमें? ओकरा, प्रभाती, क्रांति एंड एस्कुलेंटस, आप इसका नाम साइंटिफिक नेम है ए esculentus. So plant breeding की बात करें, for improved food quality more than eight forty million people in the world do not have adequate food to meet their daily food and nutritional requirement. अब देखो प्लांट ब्रीडिंग ज़रूरी क्यों था? प्लांट ब्रीडिंग का टारगेट था कि food quality as well as food quantity, इन दोनों को बढ़ाया जाए, ताकि जो यहाँ पे more than eight forty million people पूरी दुनिया में जिन्हें खाने के लिए एक एडिक्वेट अमाउंट में फूड नहीं मिल पाता है, जिनके खाने के लिए एक एक्चुअल अमाउंट में फूड प्रेजेंट नहीं है, वो अपनी फूड की डेली रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकें। तो इसलिए प्लांट ब्रीडिंग जो है वो करवाया जाता है। और प्लांट ब्रीडिंग ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको क्वालिटी सिर्फ या फिर आपको क्वांटिटी नंबर इंक्रीज करना है, क्वांटिटी के साथ साथ हमें यहाँ क्वालिटी का भी ध्यान रखना था कि जो भी फूड किसी पर्सन को जा रहा है वो फूड अपने अंदर अच्छी खासी न्यूट्रिशनल वैल्यू को रखता हो। A far greater number, three billion people, suffered from micronutrient, protein and vitamin deficiency or hidden hunger because they cannot afford to buy enough fruit, vegetable, legumes, fish and meat. इसके अलावा बात करें तो लगभग थ्री बिलियन लोग, थ्री बिलियन पीपल ऐसे आते हैं जो किससे सफ़र कर रहे हैं? माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो चाहिए होते हैं बॉडी को, लेकिन कम कंसंट्रेशन में, कम कंसंट्रेशन में चाहिए लेकिन चाहिए ज़रूर बॉडी को।
तो माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी हो गई, कुछ प्रोटीन्स हैं जो बॉडी स्ट्रक्चर बनाने में हेल्प करते हैं, विटामिन डेफिशिएंसी हो गई, तो ये छोटे छोटे मिनरल्स न्यूट्रिशन की कमी और इसकी वजह से हिडन हंगर देखने को मिलता है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि थ्री मिलियन पीपल के आसपास इतने बड़ा नंबर है कि ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे डेली डाइट में अपने फ्रूट, वेजिटेबल, लेग्यूम, फिशेस और मीट की डाइट को अफोर्ड नहीं कर सकते, इसको ये नहीं खरीद पाते हैं। Diet lacking essential micronutrient particularly iron. अब कौन कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी हो सकती है? आयरन की कमी देखने को मिलती है, विटामिन ए की कमी देखने को मिलती है, आयोडीन की कमी देखने को मिलती है, जिंक हो गया। Increases the risk for disease, reduce life span and reduce mental ability. यहाँ पे जब भी माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी होगी तो माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी से होने वाली बीमारी के चांसेस बढ़ जाएंगे। लाइफ लाइफ स्पेन की बात करें कि पर्सन जो है नॉर्मली अगर कोई एक से सत्तर साल जीता है और वो हिडन हंगर से यहाँ सर्वाइव, हिडन हंगर की प्रॉब्लम को झेल रहा है, तो हो सकता है उसकी फिफ्टी की एज में ही डेथ हो जाए, लाइफ स्पेन घट गया। रिड्यूस मेंटल एबिलिटी, तो बिल्कुल बहुत से आयंस इन्वॉल्व होते हैं। एक सोडियम पोटेशियम पंप के बारे में तो सुना ही होगा, नर्व सेल्स में चलता है ना, न्यूरॉन्स में, तो इन सब के लिए भी आयंस का रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे हमें आयोडीन चाहिए होता है थायराइड ग्लैंड के फंक्शन के लिए, अच्छे से बढ़िया से काम कर सके वो। जिंक चाहिए होता है, बहुत से एंजाइम्स प्रोडक्शन में जिंक लगता है। आयरन, आयरन के बारे में एक तो चीज़ आप जानते हो, हीमोग्लोबिन के फॉर्मेशन के लिए आयरन चाहिए। विटामिन ई, विटामिन ए की बात करें तो विटामिन ए किसके लिए ज़रूरी है? आँखों के लिए। विटामिन ए जो है प्रिकर्सर की तरह काम करता है, जिसके बाद हमारी आंखों में रेटिनॉल का प्रोडक्शन होता है, जो हमारे विजन को क्लैरिटी देता है। तो इन सब चीज़ों के लिए इन न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो अगर कोई पर्सन इन फूड को अफोर्ड नहीं कर पा रहा, fruit, vegetable, legume, fish, meat, तो इन न्यूट्रिएंट की कमी है और अल्टीमेटली विटामिन ए की डेफिशिएंसी है तो आई साइट पे फर्क पड़ेगा, रेटिनॉल पे इफेक्ट पड़ेगा। जिंक है तो डाइजेशन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, बॉडी के डिफरेंट रिएक्शंस हैं जहाँ पे जिंक इन्वॉल्व होता है, एंजाइम फॉर्मेशन करवाता है, वो रिएक्शंस प्रॉपरली नहीं चलेंगे। तो इसी चीज़ को दूर करने के लिए जो हिडन हंगर की यहाँ बात की गई है, हिडन हंगर को दूर करने के लिए टेक्निक का हेल्प लिया जाता है जिसे हम बोलते हैं बायोफोर्टिफिकेशन। तो देखते हैं बायोफोर्टिफिकेशन क्या होता है। <coughs> देखो बायोफोर्टिफिकेशन की बात करें तो हमने क्या कहा कि प्लांट ब्रीडिंग सिर्फ एक ऐसा मेथड नहीं हो सकता जहाँ पे आप सिर्फ क्या बढ़वाओ, क्वांटिटी बढ़वाओ, सिर्फ आप नंबर बढ़वा रहे हो। प्लांट ब्रीडिंग एक ऐसा तरीका होना चाहिए जहाँ पे आप फूड की क्वालिटी और फूड की क्वांटिटी दोनों बढ़वाओ। तो बायोफोर्टिफिकेशन किससे रिलेट करता है? बायोफोर्टिफिकेशन रिलेट करता है क्वालिटी से। ये क्या करता है, इसमें हम करते हैं कि हमारे पास जो फूड है उस फूड के अंदर जो micro nutrients, vitamins and protein जिनकी डेफिशिएंसी मैक्सिमम पॉपुलेशन में हमें देखने को मिलती है, इस फूड के अंदर हम एडअप करवाते हैं कि माइक्रो न्यूट्रिएंट ऐड करवा दिया, विटामिन ऐड करवा दिया, प्रोटीन ऐड करवा दिया, तो फूड कैसा हो गया हमारे पास, एक अच्छी खासी क्वालिटी, एक अच्छी खासी न्यूट्रिशनल वैल्यू का फूड हो गया, और जिसे हम कर पाते हैं by the help of biofortification. इस पूरे प्रोसेस को जहां फूड के अंदर न्यूट्रिशनल वैल्यू ऐड की जाती है, ये कहलाता है बायोफोर्टिफिकेशन। तो बायोफोर्टिफिकेशन क्या है? Breeding crop with higher level of vitamin and minerals. यहाँ पे हम क्या चाहते हैं कि क्रॉप जो तैयार करवा रहे हो उस क्रॉप के अंदर vitamin, minerals, higher protein, healthier fat, इनका नंबर बहुत ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा हाई नंबर हो, एटलीस्ट इतना अमाउंट प्रेजेंट होना चाहिए कि जब भी कोई पर्सन इसे फीड कर रहा है तो उस पर्सन की बॉडी की रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो पूरी हो सकें। It is most practical means to improve public health. एक बहुत ईजी एंड प्रैक्टिकल तरीका जहां आप पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हो by the help of biofortification. यहाँ पर हम यूज़ करते हैं ब्रीडिंग मेथड का, जिसकी हेल्प से हम इम्प्रूव कर सकते हैं nutritional quality is undertaken with the objective of improving. हम क्या चाहते हैं कि हम न्यूट्रिशनल क्वालिटी बढ़वाएं, तो फूड हमने कुछ उसी तरह से ले लिया, जैसे कोई एक है फ्रूट या फिर आप फूड कहो जिसके अंदर हमने प्रोटीन कंटेंट और इसकी क्वालिटी को इंक्रीज करवाया। कोई फूड है जिसमें हमने ऑयल कंटेंट और उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करवाया। सिमिलरली विटामिन है, किसी फूड में हमने विटामिन कंटेंट और साथ साथ उसकी क्वालिटी इंप्रूव करवाई। एंड फोर्थ, आप किसी फूड में माइक्रोन्यूट्रिएंट, मिनरल कंटेंट, इन सब की क्वालिटी इंप्रूव करवा सकते हो by the help of biofortification. तो आप समझ सकते हो कि अगर एक नॉर्मली एग्जांपल आएगा हमारे पास विटामिन ए से एनरिच राइस के बारे में हम पढ़ेंगे बायोटेक में, तो क्या था ये सब चीज़ें क्यों करवाया गया कि देखो जैसे अगर हम बात करें चावल हो गए या गेहूं हो गए, हर किसी के घर की डेली बेसिस की नीड है, हर कोई एटलीस्ट दिन में दो बार तो कंज्यूम करता ही करता है। अगर इसी फूड के साथ कुछ न्यूट्रिशन जैसे आयोडीन हो गया, आयोडीन की कमी से मेंटल रिटार्डेशन होता है, तो आयोडीन किस में मिक्स होके आता है? नमक में मिक्स होके आता है। सिमिलरली हमने क्या किया कि हमारे पास जो फूड क्रॉप हैं जो डेली बेसिस पे यूज़ होती हैं, कुछ ऐसे विटामिन, कुछ ऐसे मिनरल्स, कुछ ऐसे कंपाउंड्स हो सकते हैं जिन्हें आप एडअप करवाओ ताकि यहाँ पे जो पर्सन फीड कर रहा है, जो पर्सन खा रहा है उस फूड को, उसकी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट पूरी हो सके। तो ये सब हम करवाते हैं बायोफोर्टिफिकेशन की हेल्प से। यहाँ देखना, in two thousand maize hybrid had twice the amount of amino acid. Maize का हमने हाइब्रिड तैयार किया था जिसके पास अमीनो एसिड की अमाउंट प्रेजेंट होती थी, लेकिन जो हमने हाइब्रिड बनाया अब उस हाइब्रिड के अंदर अमीनो एसिड की अमाउंट क्या है? डबल। अमीनो एसिड की वैल्यू आप समझ सकते हो, अमीनो एसिड्स क्या हैं? Basic units of protein. Amino acids की अगर अमाउंट ट्वाइस है, डबल है, कोई पर्सन अगर मेज को खा रहा है तो भाई अमीनो एसिड जा रहे हैं, जितने प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होगी कुछ ना कुछ प्रोटीन तो बनेगा ही बनेगा। सिमिलरली लाइसिन एंड ट्रिप्टोफेन आता है जिसमें काफ़ी ज़्यादा करवाया गया, दोनों अमीनो एसिड है। Compare to existing maize hybrid were develop. तो हमने एक ऐसा हाइब्रिड बनाया मेज का जहाँ amino acid lysine and tryptophan की अमाउंट बहुत अच्छी है। लाइसिन के बारे में याद रखना, बेसिक अमीनो एसिड है, ट्रिप्टोफैन हमारे पास एरोमेटिक है। एरोमेटिक समझते होंगे आप अच्छे से, चेन, साइक्लिकल चेन में प्रेजेंट होता है, एरोमेटिक है। Then बात करें वीट वैरायटी एटलस सिक्सटी सिक्स, याद रखना भाई वीट वैरायटी कौन सी है? Atlas sixty six, having a high protein content. इसके पास हमने प्रोटीन कंटेंट बढ़वाया है, वीट वैरायटी में प्रोटीन कंटेंट बढ़ाया है, has been used as a donor for improving cultivated wheat. कैसे कर सकते हैं कि जहां पर आपको अगर यहाँ पे इंक्रीज करना हो, इम्प्रूव करना हो कल्टीवेटेड प्रोटीन कंटेंट हमने वीट में बढ़ाया है जिसको आप यहाँ पे ग्रो करवा सकते हो, और साथ में जो वीट है उसके अंदर प्रोटीन कंटेंट हाई होगा। तो जब भी एक ऐसी चीज़ है गेहूं हर किसी के घर में यूज़ होती है, तो जब भी हम लोग बात करें इसे फीड करते हैं तो एक्चुअल में हम एक अच्छी खासी अमाउंट ऑफ प्रोटीन को भी कंज्यूम करते हैं। It has been possible to develop an iron fortified rice variety containing over five times as much iron as in commonly consumed variety. अब देखो हमने क्या करा कि हमने आयरन फोर्टिफाइड राइस का डेवलपमेंट किया, यानी कि चावल जो थे, राइस थे, उसके अंदर हमने जो माइक्रो न्यूट्रिएंट दिया वो कौन सा दिया, वो हमने यहाँ पे दिया है आयरन, अब आप आयरन का इंपॉर्टेंस समझ सकते हो, कहाँ का आयरन यूज होता है भाई? आयरन हीमोग्लोबिन बनवा रहा है। आयरन अगर आपने ई टी एस पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, तो वहाँ ई टी एस कॉम्प्लेक्स के जो जो एंजाइम्स हैं उसके अंदर भी आयरन प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे हमने इसे राइस के साथ लगवाया। अब आप सोच सकते हो राइस के साथ क्यों लगवाया, किसी और वैरायटी के साथ लगवा देते। तो पहली पॉसिबिलिटी ये थी कि यहाँ पे आसानी से इनका इंटरेक्शन हो सकता था, और दूसरा कारण क्या रहा राइस के साथ? देखो राइस एक ऐसा फूड क्रॉप है जो मैक्सिमम दुनिया में हर जगह खाया जाता है। तो क्या टारगेट था? माल न्यूट्रिशन ख़त्म करना था ना, हिडन हंगर को ख़त्म करना था पूरी दुनिया में से। तो एक ऐसी वैरायटी चुनी जो मैक्सिमम जगह खाई जाती है। तो इसीलिए राइस को हमने क्या बनाया, आयरन फोर्टिफाइड, कि जहाँ पर भी कोई भी कंज्यूम करेगा तो एटलीस्ट उस पर्सन की बॉडी में जो आयरन का रिक्वायरमेंट है वो पूरा हो जाएगा। Similarly Indian Agriculture Research Institute की बात करें, Indian Agriculture Research Institute I A R I New Delhi has also released several vegetable crop that are rich in vitamin and minerals. इन्होंने बहुत सी क्रॉप रिलीज करी हैं जिसमें विटामिन और मिनरल्स जो हैं बहुत अच्छी अमाउंट में है, जैसे vitamin A enrich carrot, spinach, pumpkin and vitamin C bitter gourd, करेला जो कोई नहीं खाता, करेला, बथुआ, मस्टर्ड, टमाटो।
अब बताना आवाज़ आई है? हेलो हेलो, बताओ भाई, आवाज़ आ रही है तो इस टॉपिक को दोबारा से करते हैं। वॉइस आ रही है? ठीक है ठीक है, यही टॉपिक था ना, यहीं से म्यूट हुआ था, इसी टॉपिक से म्यूट हुआ है ना, इससे पहले वाला टॉपिक क्लियर हो चुका है। ओके चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमें बात करनी है सिंगल सेल प्रोटीन की। देखो सिंगल सेल प्रोटीन की बात करें तो नीड क्यों हुई, ज़रूरत क्यों पड़ी, कारण क्या था? इतना ज़्यादा जब पॉपुलेशन इंक्रीज हुआ, अब पॉपुलेशन देखो ऐसा नहीं था कि ह्यूमन का ही इंक्रीज हो रहा था, पॉपुलेशन इंक्रीज की अगर हम बात करें तो ह्यूमन का पॉपुलेशन भी इंक्रीज हो रहा था, साथ साथ एनिमल्स एनिमल्स कैसे जो ह्यूमन की नीड के हैं, इनका भी पॉपुलेशन जो है वो इंक्रीज हो रहा था। तो अब ह्यूमन के लिए फूड और साथ साथ उसके एनिमल के लिए फूड, ये भी टारगेट हो गया कि किस तरह से डिमांड पूरी की जाए। और यहाँ बात किसकी चल रही थी भाई, कन्वेंशनल एग्रीकल्चर। पुराने जो मेथड थे, जो पुराने तरीके थे, वो इतने भी सफिशिएंट नहीं थे कि यहाँ पे इस डिमांड को पूरा कर सकें। तो हमने अल्टरनेटिव डेवलपमेंट करने की कोशिश करी जिसके ज़रिए हम फाइनली सिंगल सेल प्रोटीन तक पहुँच पाए। तो सिंगल सेल प्रोटीन की बात करें, conventional agriculture production, cereals, pulse and vegetable fruit, यानी कि जितनी भी वैरायटी कंजप्शन की जा सकती है वो सारी यहाँ पे दालें हो गई, वेजिटेबल हो गई और फ्रूट हो गए। May not be able to meet the demand of food at the rate at which human and animal population is increasing. यही बात थी कि डिमांड यहाँ पे पूरी नहीं की जा रही थी। The shift from grain to meat diet also create more demand for cereal as it take. अब देखो जनरली क्या था कि अगर सारी की सारी पॉपुलेशन वेजिटेबल क्रॉप पे ही बेस्ड रहेगी तो क्रॉप पे प्रेशर बनेगा, एग्रीकल्चर इंडस्ट्री पे प्रेशर आएगा कि भाई डिमांड को पूरी करना है, मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रोडक्शन करवाओ। यही चीज़ रही। तो यहाँ क्या तरीका अपनाया गया कि ठीक है, कुछ पॉपुलेशन ऐसी है जो वेजिटेबल पे स्टिक है, तो कुछ पॉपुलेशन उन्हीं में से ऐसे ऑर्गेनिजम्स होने चाहिए जो नॉन वेजिटेरियन हो, जो मीट को कंज्यूम करते हो। तो सोचा ऐसा गया था कि यहाँ एग्रीकल्चर इंडस्ट्री पे प्रेशर कम हो जाएगा अगर यहाँ पे नॉन वेजिटेरियन पॉपुलेशन का नंबर बढ़ता है। लेकिन यहाँ उल्टा हुआ। क्यों उल्टा हो गया, यहाँ पे ध्यान देना। देखो सोचा क्या था कि अगर हमारी पॉपुलेशन है, इस पॉपुलेशन में से कुछ अगर ऑर्गेनिज्म मीट डाइट कंज्यूम करे और कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं क्रॉप डाइट इन यहाँ पे कंज्यूम करे, तो यहाँ इस वजह से जो प्रेशर आ रहा था एग्रीकल्चर इंडस्ट्री पे वो कम हो जाएगा। लेकिन हुआ क्या, अब मीट की अगर हम बात करें, भाई मीट का सोर्स क्या है, एनिमल है। जाहिर सी बात है मीट का सोर्स क्या है, एनिमल। अब एनिमल भी जो होगा उसके ग्रोथ के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए इसको भी तो हमें डाइट देनी पड़ेगी। तो इसको क्या डाइट देंगे, ये थोड़ी दूसरे एनिमल को खाएगा, कुछ हद तक खा लेगा, लेकिन अल्टीमेटली अगर फूड चेन को पूरा याद करो तो यहाँ पे क्रॉप पे बात आएगी ही आएगी। क्रॉप चाहिए ही चाहिए, फसल चाहिए ही चाहिए, तभी इस एनिमल को भी आप प्रोड्यूस करवा पाओगे जो मीट प्रोड्यूस कर सके। तो जो प्रेशर घटाना था एग्रीकल्चर इंडस्ट्री पे वो यहाँ पे उल्टा बढ़ गया। अब तरीका ऐसा ढूंढना था कि यहाँ पे प्रेशर जो है एग्रीकल्चर इंडस्ट्री पे वो कम हो। तो यहाँ बात करें देखो, for cereal it takes three to ten K G grain to produce one K G of meat by animal farming. अब देखना यहाँ पे कि अगर आपको मीट बनाना है, मीट प्रोड्यूस करवाना है एनिमल से और आप चाहते हो कि कम से कम एक किलो मिल जाए, तो इस एनिमल को एक किलो मीट प्रोड्यूस करने के लिए तीन से दस केजी, तीन से दस किलो आपको इसको ग्रेन फीड करवाना पड़ेगा, तब जाके ये एक किलो कहीं जाके मीट प्रोड्यूस करेगा। तो डिमांड देखो थ्री फोल्ड बढ़ गई, पहले जो रिक्वायरमेंट थी और अब जो रिक्वायरमेंट है जस्ट डबल से ज़्यादा। More than twenty-five percent of human population is suffering from hidden hunger and malnutrition. एक परसेंटेज, एक पच्चीस परसेंट नंबर ऐसा जहाँ पे ह्यूमन पॉपुलेशन न्यूट्रिशन की कमी से सर्वाइव कर रही थी, न्यूट्रिशन की कमी में रह रही थी, हिडन हंगर था। और ऐसे टाइम में हमारा जो एक्स्ट्रा क्रॉप था वो कहाँ जाने लगा, वो जाने लगा इस एनिमल को फीड करवाने में। तो हमें कोई अल्टरनेटिव सोर्स देखना था जहाँ से हम प्रोटीन को इंक्रीज करवा सकें एनिमल और ह्यूमन दोनों के लिए। तो ये हमारे पास सोर्स क्या निकल के आया, सिंगल सेल प्रोटीन। अब सिंगल सेल प्रोटीन के एग्जाम्पल को ध्यान से समझना। देखो सिंगल सेल प्रोटीन की अगर हम बात करें तो सिंगल सेल बोल रहे हैं, किसका यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, माइक्रोब्स का यूज़ करेंगे। तो बिल्कुल सही, हमने किसका यूज़ किया, माइक्रोब्स का। Are being grown on a industrial scale as a source of good protein. हमने छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ग्रो करवाना शुरू करा इंडस्ट्रियल स्केल पे और सोर्स ऑफ प्रोटीन क्रिएट किया। अब यहाँ ध्यान देना क्या बोल रहे हैं, माइक्रोब्स को आप ग्रो करवा रहे हो इंडस्ट्रियल स्केल पे, माइक्रोब्स का साइज बहुत छोटा, बहुत ज़्यादा छोटा। यहाँ पे अगर बात की जाए इसी वेसल की, तो इस वेसल के अंदर भी आप एक अच्छी खासी अमाउंट ऑफ प्रोटीन प्रोड्यूस कर सकते हो, यानी कि यहाँ आपको स्पेस की अवेलेबिलिटी कम होगी तो भी चलेगा, लेकिन प्रोटीन का प्रोडक्शन माइक्रोब करवा के देगा ही देगा। माइक्रोब्स में क्या आते हैं, Spirulina can be grown easily on material like waste water from potato processing plant, जहाँ पे स्टार्च हो, straw, molasses, animal manure and even sewage to produce large quantity and can serve as food rich in protein, mineral, fat, carbohydrate and vitamin. अब पहला तो ये था कि यहाँ पे आप एक छोटे से कंटेनर में, यानी कि बहुत बड़ा स्पेस ना हो, एक छोटी सी जगह में भी आप माइक्रोब ग्रो करवा सकते हो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था, कल्चर मीडिया बहुत आसान था। कल्चर मीडिया फॉर माइक्रोब्स कैसा था, बहुत ज़्यादा आसान था प्रिपेयर करना। देखो ना, ये जो पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट है, यहाँ से जो वेस्ट है, जो पानी जा रहा है जिसके अंदर स्टार्च का प्रेजेंस है, माइक्रोब्स उस स्टार्च को यूज़ करके ग्रो कर सकते हैं।
Similarly sewage, sewage human waste या फिर हमारे घरों से निकलने वाला वेस्ट, इसके अंदर भी तो भाई न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होते हैं। उन न्यूट्रिएंट का यूज़ कौन कर सकता है? माइक्रोब्स कर सकते हैं। तो हमने इन्हीं सब वेस्ट का यूज़ किया। एक तरफ हमारे लिए माइक्रोब्स ने कैसे काम कर दिया, प्रोटीन बनवा के दे रहा है, जो हमारे रिक्वायरमेंट थी वो भी पूरी कर रहा है। दूसरी तरफ जो हम वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं उस वेस्ट को भी पूरी तरह से यूटिलाइज कर रहा है। तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से माइक्रोब्स ने हमारे लिए बेनिफिट किया। Such utilization also reduce environmental pollution. यही तो बात थी कि यहाँ सिवेज को अगर आप यूज़ कर रहे हो, सिवेज के अंदर जो न्यूट्रिएंट है वो यूज़ कर रहे हो, तो माइक्रो क्या कर रहे हैं, माइक्रोब्स यहाँ पे एनवायरमेंटल पोल्यूशन को भी कंट्रोल कर रहे हैं, एक हद तक रिड्यूस कर रहे हैं। It has been calculated, इस नंबर को याद रखना, it has been calculated that a twenty five K G cow produce two hundred gram protein per day. लगभग एक ढाई सौ किलो की गाय कितना प्रोड्यूस करती है, दो सौ ग्राम प्रोटीन प्रोड्यूस करती है। लेकिन उसी टाइम पीरियड पे अगर आप ढाई सौ ग्राम माइक्रोब्स ले रहे हो, छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ले रहे हो, मिथाइलोफाइलस ले लिया, मिथाइलोट्रोपस ले लिया, ये यहाँ पे आपको प्रोडक्शन करके देगा लगभग पच्चीस टन ऑफ प्रोटीन। तो डिफरेंस देखा, पच्चीस केजी की काउ से मिल रहा है आपको दो सौ ग्राम प्रोटीन, वहीं पे देखो दो सौ ग्राम माइक्रोब की हेल्प से पच्चीस टन प्रोटीन का प्रोडक्शन हो सकता है। इतना लार्ज बायोमास का प्रोडक्शन जो है हम करवा पाए by the help of microbes. Mushroom की अगर हम बात करें, मशरूम ये तो सब जानते हैं भाई, फंगस से बिलोंग करता है, प्लांट किंगडम में, सॉरी एनिमल अगर हम बात करें यहाँ पे ही आता है फंगस, ठीक है, यहाँ पे किंगडम में आता है ये। तो फंजाई के अंदर अगर हम बात करें, मशरूम एक ऐसा सोर्स हो सकता है जिसे फूड की तरह यूज़ कर सकते हैं। और लार्ज स्केल पे अगर हम बात करें तो मशरूम का कल्चर जो है ग्रो करवाने करवाते हैं हम, इंडस्ट्रियाँ जो हैं लगी हुई हैं, और यहाँ पे हो रहा है कि आगे चल के माइक्रोब्स को एक एज अ फूड की तरह भी एक्सेप्ट किया जाए। तो अभी तो माइक्रोब्स को हम एज अ फूड एक्सेप्ट नहीं करते, लेकिन आने वाला टाइम ऐसा हो सकता है जब माइक्रोब्स को हम एज अ फूड एक्सेप्ट कर सकें। एक टाइम ऐसा ज़रूर आएगा जहाँ पे आप पूरी वो थाली सजा के ना बैठो, जस्ट आप सिर्फ कुछ माइक्रोब्स कंज्यूम कर लो और बॉडी की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर सको। तो यहाँ पे बात करें, देखो फूड की सोर्स की तरह बात करें तो एक हमने देखा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जिसमें बात की गई थी, यहाँ पे जो एग्जाम्पल था आपके सामने वो था बैक्टीरिया का, और स्पाइरुलिना। स्पाइरुलिना के बारे में आपने पहले भी सुना होगा क्लास इलेवेंथ में। ये एक ऐसा है जिसे यूज़ किया जाता है, जिसे हम यूज़ करते हैं जनरली अगर हम बात करें तो जो जाते हैं एस्ट्रोनॉट्स वगैरह वहाँ पे ये यूज़ करते हैं एज अ प्रोटीन सोर्स, तो इसे हम यूज़ कर सकते हैं एज अ फूड।
सो नेक्स्ट बात करें, it is important to stress here. अगर हम यहाँ पे देखें, the nutrient media must provide a carbon source such as sucrose and inorganic salt, vitamin, amino acid and growth regulators like auxin, cytokinin. तो यहाँ पे हम क्या कोशिश करते हैं कि आप यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट मीडिया दे रहे हो उस न्यूट्रिटिव मीडिया में कार्बन सोर्स होना चाहिए। जैसे अभी हमने बात करा है स्टार्च, स्टार्च जो है वो किससे बनता है? स्टार्च की यूनिट होती है ग्लूकोज। ग्लूकोज जो है वो स्टार्च की बेसिक यूनिट होती है, या फिर आप बोल सकते हो मोनोमरिक यूनिट। इस मोनोमरिक यूनिट ग्लूकोज कंबाइन करता जाता है और क्या बनता है? स्टार्च बनता है। तो यहाँ देखो ग्लूकोज का फॉर्मूला याद है, C six H twelve O six. Carbon का सोर्स है, कार्बन का सोर्स होना ज़रूरी है न्यूट्रिटिव मीडिया में। Then बात करें यहाँ पे आप कुछ इसमें इनऑर्गेनिक सॉल्ट प्रोवाइड करवा सकते हो, विटामिन्स हो गए, कुछ अमीनो एसिड और साथ साथ ग्रोथ रेगुलेटर्स जो ग्रोथ को कंट्रोल करते हो, जिसमें ऑक्सिन और साइटोकाइनिन, जनरली हम इन्हें प्लांट हार्मोन के नाम से जानते हैं। By application of this method, it is possible to achieve propagation of large number of plant in a very short duration. इस मेथड की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं कि आप यहाँ पे एक छोटे से टाइम पीरियड में एक बहुत बड़े नंबर में प्लांट प्रोड्यूस करवा सकते हो। This method of producing thousands of plant through tissue culture is called micro propagation. तो यहाँ पे डिस्कशन किस चीज़ का आ गया कि एक न्यूट्रिटिव मीडिया ऐसा है जो आपने प्रिपेयर किया, वहाँ एक प्लांट से या फिर प्लांट सेल से आप मल्टीपल प्लांट्स जो है प्रोड्यूस कर सकते हो, वो क्या कहलाएगा हमारा टिश्यू कल्चर या फिर माइक्रो प्रोपोगेशन बोलते हैं। Each of this plant will be genetically identical to original plant from which they were grown. तो बिल्कुल सही बात है, टिश्यू कल्चर से अगर आप कोई प्लांट बना रहे हो तो जो एक प्लांट लेके चले थे उसी एक प्लांट से ही तो सिमिलर टाइप के प्लांट आप प्रोड्यूस कर रहे हो, तो कैसे होंगे? सारे के सारे एक जैसे होंगे। इन्हें ही हम क्या बोलते हैं? सोमा क्लोन्स बोलते हैं। Many important food plant like tomato, banana, apple have been produced by commercial scale using this method. तो हम टिश्यू कल्चर या फिर बात करें माइक्रो प्रोपोगेशन, इसका यहाँ पर हम यूज करते हैं ताकि इसी का हम यूज करते हैं इस मेथड का, ताकि यहाँ पे क्या बना सके हम पूरे के पूरे प्लांट प्रोडक्शन करवा सकें। तो एक बार टिश्यू कल्चर के बारे में देख लो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और एक्चुअल में काम कैसे करता है टिश्यू कल्चर, यहाँ ध्यान देना। देखो टिश्यू कल्चर की बात करी, देखो टिश्यू कल्चर के लिए ना कुछ रिक्वायरमेंट होती है, उन्हीं रिक्वायरमेंट के बारे में हमने बात किया कि एक तो हमें प्लांट चाहिए, जो भी प्लांट आप चाहते हो कि आपको प्रोपोगेट करवाना है, एक तो आपको पेरेंट प्लांट चाहिए होगा। दूसरा हमने देखा कि इसके लिए आपको कल्चर मीडिया तैयार करना होगा। कल्चर मीडिया की बात करें तो कार्बन का सोर्स ज़रूरी है, कुछ विटामिन्स, कुछ अमीनो एसिड, और इसी के साथ ध्यान रखना इसके अंदर हमने प्लांट ग्रोथ हार्मोन दिए हैं जिसे हम बोलते हैं P G R, auxin and cytokinin. तो ये बेसिक रिक्वायरमेंट है। अब करते क्या है यहाँ पे, ये मेरे पास एक प्लांट है, ठीक है। अब देखो इस प्लांट में चाहे मैं कोई सेल लीफ से ले लूँ या कोई सेल रूट से ले लें, या फिर आप स्टेम से ले लो, या फिर आप फ्लावर से ले लो, और इसी के साथ अगर ये फर्दर ग्रो कर रहा है तो ये पॉइंट हमारा कहलाएगा मेरिस्टेम। आप इन किसी भी पार्ट से कोई भी प्लांट सेल ले लो, कोई सी भी प्लांट सेल ले लो, उस प्लांट सेल को हम क्या बोल देते हैं बाद में, एक्स प्लांट, कि हमने इस प्लांट का एक पार्ट लिया। Let's suppose ये है, इसको हम एक्स प्लांट को कहाँ भेजेंगे, कल्चर मीडिया में भेजेंगे। कल्चर मीडिया तीन तरीके का देखना। देखो हमने क्या करा, इस एक्स प्लांट को लिया, इस कल्चर मीडिया में भेजा है। हम क्या चाहते हैं कि भाई ये जो एक प्लांट है ना, इस एक प्लांट से मैं कम से कम तो सौ प्लांट बना सकूं, बिल्कुल सिमिलर होंगे। अब देखो क्या करा, मीडिया दिया है, कुछ कंडीशंस हैं, यहाँ पे ऑलमोस्ट सब चीज़ सिमिलर रहेगी। यहाँ पे आप विटामिन दे रहे हो, आप अमीनो एसिड दे रहे हो, शुगर सोर्स, वो सब कुछ सिमिलर रहेगा। फर्क कहाँ होगा, हार्मोन की कंसंट्रेशन। जैसे पहले में बात करें कि पहले में ऑक्सिन जो है वो ज़्यादा है और साइटोकाइनिन कम है। सेकंड में बात करते हैं कि यहाँ ऑक्सिन और साइटोकाइनिन दोनों इक्वल है। और थर्ड कंडीशन हम कह देते हैं कि ऑक्सिन कम है और साइटोकाइनिन ज़्यादा है। तो ऐसे में इस एक्स प्लांट का डेवलपमेंट थोड़ा सा अलग हो जाएगा। कैसे अलग होगा, देखो ऑक्सिन ज़्यादा है, ऑक्सिन ज़्यादा होने का मतलब कि यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या देखने को मिलेगा, रूट का फॉर्मेशन होता हुआ नजर आएगा। सेकंड केस क्या है, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन बिल्कुल इक्वल है, यहाँ आपको नजर आएगा कैलस का फॉर्मेशन। कैलस क्या होता है, कैलस को ध्यान रखना, मास ऑफ सेल।
यानी कि जो आपने एक्सप्लांट दिया है ये यहाँ पे सेल जो है तैयार करेगा। Then बात करें ऑक्सिन और साइटोकाइनिन में किसका कंसंट्रेशन ज़्यादा है, साइटोकाइनिन का ज़्यादा है। तो ध्यान रखना यहाँ पे आपको सबसे पहले शूट फॉर्मेशन होता हुआ नजर आएगा। तो यही तरीके हैं कि अगर आप चाहते हो कि जो आप प्लांट लेके आए हो इस प्लांट से आपको शूट फॉर्मेशन पहले करवाना है तो आप ये कॉम्बिनेशन दोगे। Then बात करें कि आपको यहाँ पे रूट फॉर्मेशन करवाना है, आप ऑक्सिन ज़्यादा दोगे। ऑक्सिन को क्या बोलते हैं, रूटिंग हार्मोन। तो इस तरह से हम ये कॉम्बिनेशन बनाते हैं पीजीआर का। अगर आपको एक्सप्लांट से सेल्स चाहिए then यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ऑक्सिन जिसकी कंसंट्रेशन इक्वल रहेगी साइटोकाइनिन के। अब इससे जो भी प्लांट बनेगा, let's suppose कि यहाँ पे जो प्लांट है इसका कॉम्बिनेशन हम टू एन मान के चलते हैं। तो देखो यहाँ पे कोई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन थोड़ी हुआ, क्रॉसिंग ओवर थोड़ी होता हुआ नजर आया। आपने तो एक्स प्लांट लिया और एक्स प्लांट को सेल ली इस प्लांट से सिमिलर और यहाँ से आगे आप इसको ग्रो करवा रहे हो। तो यहाँ से भी जितने प्लांट्स बनेंगे उन सबकी प्लॉइडी कैसी होगी, टू एन, यानी कि बिल्कुल सेम तरीके का, जैसा पेरेंट वैसा ही क्या बना रहे हो आप, अगली जनरेशन प्रिपेयर करवा रहे हो, सिमिलर प्लांट। तो यही क्या कहलाते हैं, सोमा क्लोन्स कहलाते हैं। क्लोन्स का मतलब क्या होता है, डिट्टो नकल, जैसा जेनेटिक मेकअप और मॉर्फोलॉजी बिल्कुल सिमिलर आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। सो, बात करें another application of of the method is recovery of healthy plant from a disease plant. अब देखो इसी मेथड से हम क्या कर सकते हैं, हम डिजीज प्लांट भी यहाँ प्रिपेयर कर सकते हैं, डिजीज फ्री प्लांट। यहाँ ध्यान देना, डिजीज फ्री कैसे कर सकते हो। देखो यहाँ पे देखो हमने बात करी थी मरिस्टेम की। मान लो इस पूरे प्लांट को डिजीज है, मरिस्टेम कैसा पोर्शन होता है किसी भी प्लांट का, जहाँ पे मरिस्टेम कैसा पोर्शन है जहाँ पे सेल्स जो हैं डिवाइड करती रहती हैं, सेल्स बहुत ज़्यादा डिवाइड करती हैं। मरिस्टेम एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे सेल हमेशा डिवाइडिंग स्टेट में रहेगी। तो ये एक ऐसा पोर्शन जहाँ सेल डिवाइड करती है, यानी कि यहाँ पे सेल डिवीजन में ही बिजी है, वायरस अगर आएगा तो यहाँ वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ये एरिया होता है हमारे पास वायरस फ्री। तो अगर मुझे वायरस फ्री प्लांट को डेवलप कराना है तो मैं इन पोर्शन में से, इन सब में से फ्लावर, लीफ, स्टेम, रूट में से किसका कल्चर करवाऊंगी, मैं मरिस्टेम मरिस्टेम का कल्चर कराऊंगी, मरिस्टेम की सेल का इसी मेथड में भेजूंगी और फाइनली मेरे पास जो प्लांट डेवलप होगा वो कैसा होगा, वायरस फ्री होगा। तो इस तरह से भी हम कर सकते हैं। Although the plant is infected is virus, जो बाकी सारा प्लांट है वो पूरा इन्फेक्टेड हो सकता है वायरस से, लेकिन जो मेरिस्टेम है, एपिकल हो या फिर एक्सिलरी हो, ये हमेशा फ्री रहता है वायरस से। Hence one can remove the meristem and grow into in vitro to obtain virus free plant. तो आप यहाँ से मेरिस्टेम को रिमूव कर सकते हो, इन विट्रो आप इसको ग्रो करवा सकते हो और वायरस फ्री प्लांट जो है बनवा सकते हो। Scientists have succeed in culturing meristem for banana, sugar cane and potato. तो यहाँ पे potato, sugar cane and banana का मेरिस्टेम जो है वो कल्चर किया जा चुका है। Then इसी के साथ इन्होंने क्या किया है, scientist have even isolated single cell from plant and after digesting their cell wall have been able to isolate naked protoplasm. यहाँ पे ध्यान रखना, क्या बोल रहे हैं आपसे, प्लांट बोल रहे हैं। प्लांट के पास आपको पता है भाई सेल वॉल प्रेजेंट होगा, then इसके अंदर प्रेजेंट होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, then हमारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जो पूरी सेल है वो सेल का कंटेंट होगा। तो जब भी बात आएगी प्रोटोप्लास्ट, तो प्रोटोप्लास्ट में क्या बनाने के लिए किया साइंटिस्ट ने, प्रोटोप्लास्ट बनाने के लिए इस सेल वॉल को हटा दिया। तो एक्चुअल में प्लांट सेल ही है, लेकिन अब उसके पास सेल वॉल ना होके क्या प्रेजेंट है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और उसके अंदर का जो कंटेंट है वही प्रेजेंट है। उसी को क्या बोला, नेक्ड प्रोटोप्लाज्म, मतलब कि सेल वॉल रिमूव करवा दिया। Isolated protoplast from different variety of plant, scientist ने डिफरेंट वैरायटी ली प्लांट की और यहाँ पे प्रोटोप्लास्ट जो है तैयार करे, each having a desirable character. और यहाँ पे ध्यान रखा कि जो प्रोटोप्लास्ट ले रहे हो आप प्लांट सेल का, उसके पास डिजायरेबल कैरेक्टर हो। आपको टेस्ट किसी फ्रूट का इंप्रूव करवाना है, आपको किसी का साइज इंप्रूव करवाना है, किसी का कलर इंप्रूव करवाना है, तो यहाँ पे उन डिजायरेबल कैरेक्टर्स का ध्यान रखा गया। Then क्या करा कि यहाँ पे जो प्रोटोप्लास्ट लिए डिफरेंट प्लांट वैरायटी के, इन्हें हाइब्रिड करवाया। हमने सोचा था कि इन्हें हाइब्रिड करवाएंगे और एक ही प्लांट से हम दो प्रोडक्ट जो है ऑब्टेन कर सकेंगे, जिसका एग्जाम्पल बहुत अच्छा आता है कि यहाँ पे प्रोटोप्लास्ट टोमेटो का और प्रोटोप्लास्ट पोटैटो का कंबाइन करके एक हाइब्रिड तैयार करवाया। एम क्या था कि ये एक ऐसा हाइब्रिड होगा जो टोमेटो और पोटैटो दोनों प्रोड्यूस करके देगा, लेकिन ये एफिशिएंटली काम नहीं कर पाया, कोई इसने अचीव नहीं किया, कोई अच्छा फॉर्मेशन हमें नहीं देखने को मिला पोटैटो पोमैटो का। तो अनफॉर्चुनेटली इस प्लांट के पास desired characters, desired combination of characters नहीं थे कि हम इस प्लांट को कमर्शियली यूटिलाइज कर सके, कमर्शियल वे में हम इसका यूटिलाइजेशन कर सकें।
तो इसी को हम क्या बोलते हैं, these hybrid are called somatic hybrid. जो प्रोटोप्लाज्म फ्यूजन से बनते हैं, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन से बन रहे हैं, वो सोमेटिक हाइब्रिड करा रहे हैं। और यही प्रोसेस क्या है, somatic hybridization. Somatic hybridization different plant variety के प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज करके हम यहाँ पे बनवाने की कोशिश करते हैं हाइब्रिड। तो सिचुएशन आपके सामने है, सिचुएशन आप देख चुके हो क्या था यहाँ पे कि टमाटो लिया एंड पोटैटो और इन दोनों के प्रोटोप्लास्ट को करवाया फ्यूज कि डिजायरेबल कैरेक्टर आएंगे, एक प्लांट जिसपे आपको आलू भी मिल जाएगा और टमाटर भी मिल जाएगा, ये करने की कोशिश की गई, लेकिन डिजायरेबल कैरेक्टर्स का कॉम्बिनेशन नहीं था, तो कमर्शियली हम इसे यूज़ नहीं कर सके। कमर्शियली यूज़ कर पाते तो एक बेटर ऑप्शन हो सकता, तो डिजायरेबल कैरेक्टर नहीं आ पाया अनफॉर्चुनेटली। हो सकता है आगे चल के इसी तरीके के कुछ प्लांट्स बनाए जाएं, बिल्कुल डेवलप किए जाएंगे, जहां पे आप देख सकोगे कि मैक्सिमम प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमने कुछ इस तरीके के हाइब्रिड्स भी आगे चल के प्रिपेयर ज़रूर करवाएंगे। सो, इसी के साथ that's all for today's lecture. आज का लेक्चर यहीं कंप्लीट होता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये चैप्टर भी आज कंप्लीट हो गया है। कल हम स्टार्ट करेंगे एम सी क्यू, इस चैप्टर के एम सी क्यू करेंगे, then फिर हम स्टार्ट करेंगे माइक्रोब्स, और माइक्रोब्स जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो प्लीज़ उसे एन सी ई आर टी से तो पढ़ना ही पढ़ना है और इस चैप्टर को भी अच्छे से तैयार करना। भाई इस चैप्टर की बात करूं तो अगर आपने दो रीडिंग ले ली एन सी ई आर टी से, सफिशिएंट है आपके लिए। कोई टॉपिक नहीं क्लियर हुआ होगा दोबारा वीडियो लेक्चर देखो, जाके समझो, अच्छे से करो। एग्जाम भी चल रहे हैं आपके, तो ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते हो, तो एन सी ई आर टी की रीडिंग सफिशिएंट रहेगी अगर आप करना चाहो। अगर आपको एग्जाम करना है तो आपको करना तो पड़ेगा ही, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। सो, यहाँ पे चैनल को आपने लाइक करना है, इसी के साथ आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो हमारा channel C U E T by Gokul Chhabra, जहाँ टेलीग्राम चैनल पे डेली इन्फॉर्मेशन जितना भी रिक्वायरमेंट है आपकी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड, सब कुछ आपको यहाँ प्रोवाइड किया जाता है, तो इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जिन्हें और डिटेल में चीज़ें पढ़नी है, चीज़ें समझनी है, सीखना है, तो यहाँ पे आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। गूगल प्ले स्टोर पे जाओगे, सर्च करोगे, आराम से आपको मिल जाएगा learnkaro the live learning app. Download कर लेना। डाउनलोड करने के बाद जब आप इसे ओपन करोगे आपको यहाँ दिखेगा कि फ्री और पेड बैचेस हैं। फ्री बैच की बात करें तो फ्री बैच में यहाँ पे हमारा वन रुपी बैच आता है, जहाँ पे आपको यूट्यूब की लाइव क्लासेस मिलती हैं, यूट्यूब पे लाइव क्लासेस, एंड then आप इसी के पी डी एफ, इंक नोटेशन वाले पी डी एफ जो हैं ले सकते हो बैच में। एंड इसके साथ आपको चैप्टर कंप्लीट होते ही यहाँ मॉक मिलता है प्रैक्टिस करने के लिए, पी वाई क्यू कंप्लीट करवाए गए हैं, तो आप यहाँ पे परचेस कर सकते हैं। पेड बैचेस में हमारा न्यू लॉन्च बैच है, रोशन बैच चल रहा है, डेडिकेटेड है C U E T twenty three के लिए, तो ज्वाइन कर सकते हो। एंड मिलते हैं आपसे कल के लेक्चर में। Hope you like it. Thank you very much and work hard. All the very best for your preparations.